क्या आप asexual है? आज हम बात करने वाले हैं Asexuality के बारे में। इंडिया में अब भी ऐसे कितने लोग हैं जिन्हें आइडिया ही नहीं है कि Asexuality क्या होती है। ये वीडियो अगर आप देखते हो, समझते हो, तो ना केवल आप खुद को समझ पाओगे पर दूसरों को देखने का नजरिया आपका बदल जाएगा। डजेंट मैटर उनका जेंडर क्या है या आपका जेंडर क्या है, asexual कोई भी हो सकता है। Asexual होना मतलब सेक्सुअल फीलिंग नहीं आना। किसी के टूवर्ड्स भी अगर आप अट्रैक्टेड होते हो तो सेक्सुअली अट्रैक्टेड आप नहीं हो पाते हो। वो जो सेक्सुअल डिजायर्स होते हैं लोगों के, वो आप में नहीं होते हैं। बहुत लोगों को लगता है कि अगर किसी को सेक्सुअल डिजायर नहीं है मतलब इनमें कोई प्रॉब्लम है। ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बिल्कुल हमारी तरह ही होते हैं। जैसे कुछ लोगों को सेक्सुअल डिजायर्स रखना पसंद है, करना पसंद है, उस तरीके से ही कुछ लोग होते हैं जो सेक्सुअली अट्रैक्टेड नहीं होते हैं और हमारा काम है उन लोगों को समझना। Asexuality एक sexual orientation है और इसे हम एक स्पेक्ट्रम की तरह भी देख सकते हैं। इसमें डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज होते हैं। जैसे कि कुछ लोग होते हैं जिन्हें बिल्कुल भी रोमांटिक होना पसंद नहीं है, जिन्हें सेक्सुअल अट्रैक्शन थोड़ा भी नहीं है, और फिर ऐसे कुछ लोग होते हैं जिन्हें रोमांटिक होना काफ़ी ज़्यादा पसंद है, जो रिलेशनशिप्स में भी होते हैं पर वो सेक्सुअली एक्टिव नहीं होते हैं। और फिर कुछ और ऐसे लोग होते हैं जो सेक्सुअली एक्टिव है। ऐसे न जाने कितने अजम्पशंस है और मिसकंसेप्शन है Asexuality के बारे में जो मैं आपको आज बताना चाहूंगी। नंबर वन, जब भी एक asexual पर्सन बताने की कोशिश करता है कि कैसे उन्हें सेक्सुअल फीलिंग नहीं आती है, तब लोग कहते हैं अरे तुझे वो राइट पर्सन अब तक मिला नहीं है ना, इस वजह से सेक्सुअल फीलिंग नहीं आ रही है। उन्हें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। न जाने ऐसे कितने राइट पर्सन उनके लाइफ में आके गए हैं या ऑलरेडी लाइफ में है, पर उसके बावजूद भी उन्हें वो सेक्सुअल अट्रैक्शन नहीं है उनके टूवर्ड्स। ये सब सजेस्ट करने से अच्छा है कि उनसे पूछे कि उनके चॉइसेस क्या है। नंबर टू, अच्छा तू asexual है मतलब कोई मेडिकल कंसर्न है, मतलब तू एबनॉर्मल है। Asexual होना ये कोई एबनॉर्मलिटी नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल है और वो लोग उतने ही फिट और हेल्दी है और उतने ही नॉर्मल है जितने कि एक सेक्सुअल पर्सन नॉर्मल है। नंबर थ्री, asexual लोग कभी किसी से अट्रैक्टेड नहीं होते हैं। भले ही ऐसे काफ़ी asexual लोग हैं जो सेक्सुअली अट्रैक्टेड नहीं है किसी के साथ, पर वो डेफिनेटली काफ़ी लोगों के साथ इमोशनली अट्रैक्टेड है, वो रोमांटिकली इन्वॉल्व्ड है, प्लेटोनिकली इन्वॉल्व्ड है, सेंसुअली इन्वॉल्व्ड है। It completely depends on one asexual person to another, different different attractions हो सकते हैं। Number four, asexual person hates sex. Sex को हेट करना और सेक्सुअल डिजायर्स ना आना, इन दोनों में बहुत ज्यादा फर्क है। इसका बहुत सिंपल मतलब है वो किसी की भी टूवर्ड्स सेक्सुअली अट्रैक्टेड नहीं होते हैं। अब ऐसे कितने asexual पर्सन है जो मास्टरबेट करते हैं, ऐसे कुछ है जो बिल्कुल भी कुछ भी नहीं करना चाहते हैं, और ऐसे कितने हैं जो कभी-कभी सेक्स करते भी है। वो बिल्कुल उनकी चॉइस है और उनके जो डिज़ायर्स होते हैं वो उतने ज़्यादा नहीं होते हैं जो जनरली हमने सुना है या देखा है। नंबर फाइव, एसेक्सुअल पर्सन को शादी करने का मन ही नहीं है, वो शादी कर ही नहीं सकते हैं। ऐसे कितने एसेक्सुअल पर्सन हैं जो मैरिड है और उनके बच्चे भी है। अगर उनका किसी के साथ ऐसा कनेक्शन है जो उन्हें समझता है, जहाँ पे उन्हें लगता है कि शादी करनी चाहिए, तो हम कौन होते हैं उन्हें सवाल करने वाले। नंबर सिक्स, एसेक्सुअल होना ये एक लाइफस्टाइल चॉइस है। मतलब लोग सोचेंगे कि सामने वाले को सेक्स नहीं पसंद है इसलिए वो एसेक्सुअल बन गया है, या तो कोई कल्चरल या रिलीजियस रीजन की वजह से वो सेक्स से दूर भाग रहा है और अब सेक्स के बारे में सोचना मतलब गलत है इसलिए वो एसेक्सुअल बन गया है। एसेक्सुअल होना कोई चॉइस नहीं है। उन्होंने ये चूज नहीं किया है कि अच्छा मुझे अब ऐसा लग रहा है तो मैं अब एसेक्सुअल बन जाऊंगा या बन जाऊंगी। ये ऑप्शन नहीं होता है। They are just who they are. It simply means कि वो किसी के भी टुवर्ड्स सेक्सुअली अट्रैक्टेड नहीं है, हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। नंबर सेवन, एसेक्सुअल वुमेन को यूट्रस ही नहीं है, या तो उसे पीरियड्स आते ही नहीं है, उसे वजाइना ही नहीं है। I mean seriously, asexual होना ये एक आइडेंटिटी है और बायोलॉजी के साथ इसका कोई लेना देना नहीं है। एसेक्सुअल वुमेन को पीरियड्स आते हैं और यूट्रस भी अपने जगह ठीक है। Number eight, asexuality can be treated. किसी के साथ भी सेक्सुअली अट्रैक्टेड नहीं होना ये बिल्कुल नॉर्मल है। जैसे किसी के साथ सेक्सुअली अट्रैक्टेड होना नॉर्मल है, बिल्कुल उसी तरीके से। इतने सारे मिस अजम्पशंस है एसेक्सुअलिटी के बारे में और आपको आइडिया नहीं है कि उन्हें कितना प्रेशराइज फील होता है, क्योंकि लोग इस बात को समझ ही नहीं पाते हैं कि वो क्यों सिंपली किसी से सेक्सुअली अट्रैक्टेड नहीं है। Let's make a better space for everyone. Doesn't matter कि कोई कौन से Community से बिलोंग करता है, भले वो LGBTQ हो या एसेक्सुअलिटी हो या कोई और Community हो। जज करना बंद कर दीजिए, लोगों को एम्बेरस करना बंद कर दीजिए and accept who they are. I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। I see you guys in next video. Tata, see you.